जब तक कृष्ण का मंदिर नहीं बनेगा तब तक एक ही समय भोजन करूंगा और माला भी नहीं पहनूंगा। यह नया संकल्प है मदन दिलावर का। जी हां, राजस्थान सरकार में शिक्षा मंत्री मदन दिलावर के दो संकल्प तो आपको याद होंगे। एक संकल्प था उनका कि जब तक धारा 370 नहीं हटेगी तब तक वो पलंग पर नहीं सोएंगे, और दूसरा संकल्प था कि जब तक श्री राम का मंदिर नहीं बन जाता राम जन्मभूमि पर, यानी कि अयोध्या में, और वहां मूर्ति विराजित नहीं हो जाती तब तक माला नहीं पहनेंगे। अब आज उन्होंने माला तो पहनी, कहां? रामगंज मंडी विधानसभा क्षेत्र में। रामगंज मंडी विधानसभा क्षेत्र से वो निर्वाचित विधायक हैं और वर्तमान में राज्य की भाजपा सरकार में शिक्षा मंत्री हैं। शिक्षा मंत्री बनने के बाद वो लगातार विधानसभा क्षेत्र के दौरे पर भी हैं, लेकिन आज उनका रामगंज मंडी जाना इसलिए भी सिद्ध था क्योंकि रामगंज मंडी में 31 किलो का हार पहना करके उनका स्वागत किया जाना था उस आम जनता द्वारा जिसके वो विधायक हैं, क्योंकि उनके विधायक ने विगत 1990 से माला नहीं पहनी है। क्यों? क्योंकि अयोध्या में जब तक राम जन्मभूमि पर भगवान श्री राम की मूर्ति विराजित नहीं हो जाती तब तक माला नहीं पहनेंगे। ये संकल्प उन्होंने फरवरी 1990 में लिया था। आपको बता दें, मदन दिलावर एक कार सेवक हैं जो उस समय कार सेवा करने के लिए अयोध्या गए थे और तब उन्होंने संकल्प लिया था कि वो माला नहीं पहनेंगे जब तक प्रभु श्री राम अयोध्या में विराजित नहीं हो जाते। दूसरा संकल्प उनका यह था कि जब तक जम्मू कश्मीर में धारा 370 जो है वो नहीं हट जाती तब तक वो पलंग पर नहीं सोएंगे। यह संकल्प उनका पहले ही पूरा हो चुका था, लेकिन आज जब दूसरा संकल्प पूरा हुआ तो रामगंज मंडी की जनता ने उन-, उनका 31 किलो का हार पहना करके स्वागत किया। स्वागत हुआ, उन्होंने हार भी पहना, लेकिन एक संकल्प और ले लिया और संकल्प के साथ एक बयान और दिया कि वो 31 जनवरी को प्रभु श्री राम के दर्शन के लिए अयोध्या जाएंगे और जब तक अयोध्या नहीं जाएंगे तब तक वो फिर माला नहीं पहनेंगे। लेकिन हाँ, दूसरा संकल्प कि जब तक कृष्ण जन्मभूमि यानी कि मथुरा में मंदिर नहीं बन जाएगा, कृष्ण जन्मभूमि पर फिर से कृष्ण भगवान विराजित नहीं हो जाएंगे, तब तक वो एक ही समय भोजन करेंगे। आप देख रहे थे Rajasthan coverage का खास कार्यक्रम। खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ।